हम अमर नाथ के कभूतरों की कथा सुनाते हैं सुनाते हैं सुनकर अमर कता जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कता सुनाते हैं नाथ कि कबूतर हुए सदा के लिए अमर एक दिन भोले पार्वती भक्तों बैठे कैलाश कर रह बाते आपस में और कर रह थे उपहार बोली पार्वती क्या भोले आपके मन में आया योगी जैसा भेस आपने जो अपना है बनाया तन पर भस्म रमाए बैठे पहनी म्रिग छाला सोच सोच हैरान हुमें ये कैसा रूप निराला नर्मुंडो की माला अपने गले में जो पहनी है भेद जान ना भोले नात मुझको इसका भी है सुन गवरा की बाते ये भोले मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर ना थे के कबूतर हुए सदा के लिए अमर ये अमर ना थे के कबूतर हुए सदा के लिए अमर कहने लग भोले गौरा ये बात जरासी है भस्म रमाए बैठे है क्योंकि सन्यासी है म्रिग छाला के आसन पर जो बैठिक ध्यान लगातें अपने अराध के दरसंतों सीख्र ही हो जातें और गले में पहना हमने नर्मुंडो का हार जन्म तुम्हारे पारवती जितने भी हुए लगतां हर एक जन्म के साथ एक नर्मुंड है बढ़ता जाए गिन सकती हो मेरे लिए तुम कितने जन्म है पाए रहस नर्मुंडो का भोले उन्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ के कबूतर हुए सदा के लिए अमर ये अमर नाथ के कबूतर हुए सदा के लिए अमर सुनकर भोले से बोली फिर माता पारवती जन्म मरड के बंधन से मुझे पानी है मुक्ती अजर अमर हो आप तो भोले ऐसा करो उपाएं जन्म मरड के बंधन से मुक्ती मुझे को मिल जाएं कहने लग भोले संभोना इससे मुक्ती पाना जो भी आता है इस जग में पड़े है एक दिन जाना किन्तू पारवती माता तो अडगई है जित पर उनकी जिद के आगे हारे खुद भोले शंकर अमर कथा जो सुन ले अमर तो हो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ है के कबो तर्ड और सदा के लिए अमर ये अमर नाथ है के कबो तर्ड और सदा के लिए अमर बोली पारवदी सुननी है मुझको अमर कथा जन्म मरड के बंधन की मेरी मिट ही जाए प्रथा कहने लग भोले मैं अमर कथा तो करू बखान किन्तु उत्तम ढूड न होगा इसके लिए अस्थान ऐसा हो अस्थान जहां पर ना कोई प्रारी है एक आंतवास हो कथा जहां पर तुम्हे सुनानी है घूम घूम कर देखे फिर अस्थान कई सारे चल चल के आखिर नंदी और गणपत ही हारे जान न पाए भोले नाथ आखिर क्या चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथे के कभूतर उजदा के लिए अमर ये अमर नाथे के कभूतर उजदा के लिए अमर अमर कथा तो पारवती ही सुनना है चाहती किन्तु साथ में आ गए है नंदी और गणपत भी सबसे पहले भोले ने नंदी का त्याग किया पहले त्याग से पहल गाओं है इसका नाम हुआ फिर भोले ने त्याग दिया माथे का चंदा भी जहां पे चंदा त्यागा चंदनवारी है वो ही सरपों की माला का जहां भोले ने त्याग किया शेसनाग तो भगतो है उस जगह का नाम हुआ किन्तो गड़ेश तो अप भी संग में चलते जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुन कर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर ना थे के कभूतर फूर सदा के लिए अमर भोले नाथ ने फिर तो है स्रिगरेश का त्याग किया गरेश टाप के नाम से जानी जाती है जगहा थोड़ी दूर चल करके भोले पारवती फिर आए अपनी जटा से गंगा को भी अब है दिया हटाए पंच तरड़ी के नाम से ये जगहा है जानी जाती पंच तत्व का त्याग किया फिर भोले ने यहां भी एक आंतवास में पारवती और भोले फिर आए उचे उचे परवत है और जहां पे कई गुफाए एक गुफा में भोले पारवती फिर आते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ के कबो कर फुर सदा के लिए अमर ये अमर नाथ के कबो कर फुर सदा के लिए अमर कहने लग भोले गौरा से उत्तम ये अस्थान कोई भिप्राडी नजर ना आता जगह बड़ी सुनसा बजा के डमरू फिर भोले तो लगे नित्य करने सुन डमरू की डमडम प्राडी लगे सभी डरने भोले के डमरू की डमडम जहां तलक जाए सुनके भयंकर धोनी प्राडी कोई नटिक पाए दूर दूर तक अब तो कोई नजर नहीं आता कहने लगे सुनो पारवती अब अमर कथा मैं सुनाता इनको इसको सुनने के तुम्हे नियम बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ है के कबोतर हुए सदा के लिए अमर ये अमर नाथ है के कबोतर हुए सदा के लिए अमर शीतल और पावन मन करके अपना ध्यान लगाना बीच बीच में हुंकारे भी गोरा भरते जाना अमर कथा को नित्य निरंतर सुनते जाना है ना नित्रा ना आय उबासी ना सुस्ताना है बोली गोरा भोले नाथ जो नियम आप बताएं करूंग पालन कथा सुनू मैं अपना ध्यान लगाएं भोले नाथ ने शुरू किया फिर अमर कथा को सुनाना किन तू भोले पारवती ने इतना ना जाना एक कबूतर के दो अंडे वहां रह जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर ना थे के कबूतर हुए सदा के लिए अमर अमर कथा अब भोले ना थे माता को रहे सुनाए बीच बीच में हुंकारे मा गोरा भरती जाए करके आखे बंद वो भोले कथा है रहे सुना अमर नहीं हो सकती क्योंकी कथा को सुने भिना नेत्र बंद थे भोले के उन्हें कुछ भी ना सूझे सुनते सुनते कथा को अंडे के बन गए चूझे अमर कथा है लंबी बड़ी ये खत्म नहीं हो पाए चूझे थे जो बड़े कबूतर बनने को आए ग्यान की वर्षा भोले नाथ बरसाए जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ के कबूतर हो जदा के लिए अमर ये अमर नाथ के कबूतर हो जदा के लिए अमर भोले तो अपनी ही धुन में लगे हैं कथा सुनाने ठक कर सो गई पारवती ये भेद नहीं जाने अमर कथा भोले के मुख से चलती रही लगतार क्योंकि कबूतर बीच बीच में भरते हैं हुंका भोले नाथ ने सोचा के सुन रही है पारवती अमर कथा को सुनके अमर वो हो गए दोनों भी खोली आँखे भोले ने जब कथा का हुआ समापन देखा पारवती सोई गहरी नित्रा के कारण किसने सुन फिर अमर कथा वो जान न चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथे के कबूतर हुए सदा के लिए अमर बोले नाथे ने गौरा को नित्रा से जगाया हैं बोले अमर कथा को तुमने व्यर्थ गवाया है किन्तु यहां है और कोई जो भरता था हुंकारे जलने लगे है नेत्र भोले के फिर तो क्रोध के मारे क्रोध में भरके उन्होंने अपना उठा लिया तिर सू कौने है फ्राडी कथा सुनने की जिसने की है भू सुनता है तो तुरंत ही मेरे सामने आ जाए वरना क्रोध की अगनी से मेरी नावो बच पाए फिर तो कभूतर सामने दोनों आही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ के कबूतर हुए सदा के लिए अमर करने लगे वो विंती भोले हम पर करो दया आपने ही तो कथा सुना कर हमको अमर किया आप जो चाहो ले सकते हो पल भर में ही प्रान किन्तु अमर कथा का होगा बोले ये अपमान अमर हुए है आपके मुख से अमर कथा को सुनते हम से वा में आपकी भोले सदा रहेंगे तत पर भोले नात को फिर तो दया उन दोनों पर आई ही लगे सोचने अमर कथा इनको मैंने ही सुनाई पारवती के संग हिमलिंग में भोले समाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ के कबूतर और सदा के लिए अमर ये अमर नाथ के कबूतर और सदा के लिए अमर अमर कबूतर का ये जोना आज भी देखा जाएं भाग शाली वो नर है जिसको दर्शन हो पाएं अमर नाथ की गुफा में वैसे कई कबूतर हैं शोयत कबूतर का एक जोडा किन्तू यहां अमर है स्रावर मास में अमर नाथ की आत्रा जब चलती हैं शोयत कबूतर के दर्शन से किसमत खुलती हैं हिमलिंग में है यहां विराजे भोले पारवती अमर कबूतर की भी भगतों पावन कथा यहीं सुनते हैं जो कथा कुदर्शन का फल पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ है के कबूतर और सदा के लिए अमर बूटा मलिक ने सबसे पहला दर्शन पाया था एक दिन भेड चराने जब वो यहाँ पे आया था फिर तो लगा है हिमलिंग के वो रोज ही दर्शन करने भोले नाथ का अपने मन में लगा है नाम सुमरने एक साधू बाबा के हो गए उन्हें वहाँ दर्शन कौन ये सन्यासी है बूटा सोचे मन ही मन एक पोटली कोयल की उनको साधू ने दी बोले खोल न बूटा इसको घर जा करके ही जाना कैसे नाम ये बूटा समझ न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर ना थे के कबोतर हुए सदा के लिए अमर घर आ करके बूटा ने जब पोटली को खोला देखा की वो क्वेला बन गए सारा ही सोना उल्टे पाव फिर दोड़िक बूटा गुफा में आया है किन्तु उस सन्यासी को तो ढूढ न पाया है लगा सोचने बूटा वो तो स्वयम थे भोले ना अपनी कृपा का जिसने रख दिया मेरे सर पे हाँ अमर नाथ की महिमा फिर तो सबने जानी है डीयस पालन भकतों को जो कही कहानी है हो जी सुरेस भिचर्णों में सदशीस नवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनकर अमर कथा जो दोनों अमर हो जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये अमर नाथ के कबोतर हुजदा के लिए अमर ये अमर नाथ के कबोतर हुजदा के लिए अमर ये अमर नाथ के कबोतर हुजदा के लिए अमर ये अमर नाथ के कबोतर हुजदा के लिए अमर ये अमर